Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? होपफुली बहुत ही अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो यहाँ पे खाली पेट में गर्म पानी पी रही हूँ और तेज़ गर्म पानी, और दो से तीन गिलास मैं पानी डेली ही पीती हूँ गर्म। और हाँ, आज की एक्सरसाइज रिक्वेस्टेड एक्सरसाइज है, काफ़ी टाइम से ये रिक्वेस्ट आ रहा था।
आज मैं बताऊंगी face exercise, ठीक है, जॉ लाइन के लिए और जो गोलू मोलू सा फेस है उसको स्लिम करने के लिए, जैसे मेरा है <laughs> मेरा भी है, है ना, थोड़ा सा मेरा भी और पिचक जाए तो अच्छा लगेगा, है ना। पहले तो ऐसे था
Mama, Mama, Ki,
ना बेटा, हम्म,
Ki,
तो भी ऐसे हो गया। तो मुझे भी I think face exercise की ज़रूरत है। हालांकि जब वेट लॉस होता है ना तो फेस पर भी काफ़ी असर पड़ता है, तो आप लोग ज़्यादा चिंता मत किया करो।
Ki, Mu, Ki, Ki, Ki,
काफ़ी लोग का ये comment आ रहा था कि face exercise बताओ, ठीक है। एक बार मैं शेयर सब कर चुकी हूँ, एक दो बार मैंने शेयर किया हुआ है, बट आप लोग शायद न्यू हो तो वीडियो ढूंढने में भी मतलब जल्दी मिलेगा नहीं। <laughs> तो चलो मैं बता ही देती हूँ। मुझे लगता है मुझे भी करना चाहिए face exercise. मुझे ना बड़ा बोरिंग लगता है वो, इसलिए मैं उसको कंटिन्यू नहीं कर पाती हूँ। नहीं तो कंटिन्यू करूँ तो मेरा भी थोड़ा सा जॉ लाइन वगैरह <laughs> ऐसे थोड़ा बन जाए तो अच्छा लगे, है ना, थोड़ा सा और चिपक जाए फेस। बट पता है मेरा मतलब ज़्यादा फेस अगर चिपकू सा हो जाता है ना तो मेरा फेस अच्छा नहीं लगता है, मतलब चिपटा चिपटा सा लगता है। तो लोग मुझे नेपाली कहते हैं। जब मैं यहाँ शादी होकर के आई थी तो मेरा फेस मतलब मैं दुबली पतली थी, मेरा फेस भी छोटा सा था बिल्कुल, ये सब बिल्कुल ऐसे था। तो कोई कोई बोलता था कि आप नेपाली हो क्या, मेरा चिपटा फेस लगता है, तो इसलिए मैं वो वाला लुक मुझे अच्छा नहीं लगता है। मैं चाहती हूँ कि थोड़ा मेरा फेस भरा रहे, बट इससे थोड़ा सा कम हो जाए, है ना। तो चलो face exercise स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और हाँ, हंसना मना है क्योंकि इसमें अजीब अजीब तरीके के मुंह बनाने पड़ते हैं <laughs> सच में तो बड़ा अजीब लगता है।
Mama, Ki,
तो आप लोग मतलब देख करके हंसी आएगी, तो हंसना मना है, ओके। <laughs> चलो स्टार्ट करते हैं। कंटिन्यू करिएगा, बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है। अगर किसी भी चीज़ को हम रेगुलर करते हैं तो उसका अच्छा रिजल्ट मिलता है, ठीक है। तो बोर नहीं होइएगा। हालांकि ये बोरिंग मुझे तो बहुत बोरिंग लगता है face exercise, मैं बोलती हूँ तो ये भी बोलता है, मतलब बहुत बोरिंग लगता है face exercise, इसलिए मैं कंटिन्यू नहीं कर पाती। तो <clears throat> आप लोग कंटिन्यू करिएगा, ठीक है। फुलाना है इसको बैलून की तरह।
तो इस तरह से हमें अपने चिक्स को कुछ सेकंड तक ऐसे फुला फुला करके होल्ड रखना, जैसे जैसे कि दो तीन सेकंड का, ठीक है। उसके बाद से इस तरह से तीस तीस का तीन सेट करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज है फिश, फिश की तरह मुंह बनाना, इस तरह से करके और गर्दन को ऐसे ऊपर की तरफ ले जाना है। तो ये इससे देखिए जॉ लाइन पर भी फ़र्क पड़ता है और जो गले पर लेयर्स हो जाते हैं ना, दो तीन लेयर्स मोटापा की वजह से, उसको भी सही करता है ये। तो इस तरह से तीस तीस रेपिटेशन तीन सेट करना है, ठीक है। बहुत ही अच्छा वर्कआउट, बहुत इफ़ेक्टिव वर्कआउट है। आप लोग पंद्रह बीस दिन करके देखना, मतलब उतने दिन में ही आपको काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। नेक्स्ट है, इस तरह से हमें अपने माउथ को बनाना है, इसका भी तीस का तीन सेट करना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, इस तरह से ओपन माउथ करना है और आराम आराम से करना है, ठीक है। इससे भी जॉ लाइन पर और जो चिक्स पर फैट होते हैं वो और गर्दन एरिया पर भी फ़र्क पड़ता है, तो इसका भी तीस रेपिटेशन करना है, ठीक है। तीस तो हंड्रेड परसेंट करना ही है आपको, कितना भी पेन हो, ठीक है। दो स्टार्टिंग में दो चार दिन हो सकता है आपका मुंह पेन करे, तो उससे घबराना नहीं है, ठीक है, क्योंकि आप अभी ये न्यू exercise स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो थोड़ा सा पेन होगा, फिर उसके बाद से सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट exercise है ये, इस तरह से अपने नीचे वाले लिप्स को ऐसे आगे की तरफ करना है, तो इससे जो है मतलब ये पूरा exercise जो है ये सब face exercise ही है, स्लिम करने के लिए फेस को, ठीक है। नेक्स्ट है इस तरह से फेस को ऐसे शेप, मतलब लिप्स को ऐसे गोल शेप में मतलब वो करना है। और इतना करने के बाद मेरा फेस दर्द होने लगा था, तो खैर कोई ना। आप एक एक रिपीटेशन करने के बाद, सॉरी एक एक सेट करने के बाद आ, आप कुछ सेकंड का, सात आठ सेकंड का रेस्ट ले सकते हो। और इस तरह से मुंह खोलना है, देखो जितना भी आपसे खुल जाए, ठीक है। उसका भी तीन सेट करना है तीस तीस का। फिर इस तरह से आपको चिढ़ाना है। <laughs> किसको चिढ़ाओगे? <laughs> अब पता है मैं कर रही थी ऐसे ना, तो मेरा बाबू देख के बहुत हंस रहा था, उसको लग रहा था मैं खेल रही हूँ उसके साथ। <laughs> इसका भी तीस का तीन सेट करना है, ठीक है। फिर इस तरह से आपको मुंह बनाना है, मतलब सब ऐसा पोज है ना जैसे लग रहा है कि <laughs> किसी को चिढ़ा रहा है। ऐसे हम लोग बचपन में चिढ़ाते थे ना, याद है? <laughs> बट ये बहुत ही इफ़ेक्टिव exercise है, बहुत ही अच्छा वर्कआउट है ये face exercise, ठीक है। सभी का तीस तीस का आपको तीन सेट करना है, ठीक है। अगर चार सेट हो जाए तो फिर और भी बेहतरीन है, बट अभी स्टार्टिंग में इतना ही करिए आप लोग, बेस्ट होगा। दस पंद्रह दिन बाद बढ़ा लीजिएगा। इस तरह से मुंह को फुला के रखना है और पुश करना है, एक साइड से इधर से, एक साइड इधर से। उसका भी तीस का तीन सेट करना है। फिर उसके बाद से इस तरह से हमें अपने फेस पर करना है। ये आपको पता है इससे फेस पर ग्लो भी आता है और फेस के फैट को भी ये बर्न करता है, ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करता है, ठीक है। इसका भी आपको तीन सेट करना है, ठीक है। नेक्स्ट है इस तरह से अपने फेस को ऐसे खींचते हुए, और ये वाला जब आप करें ना तो अगर हो सके तो अगर आप मॉर्निंग में कर रहे हैं तो अपने फेस पर नारियल का ऑयल लगाकर या फिर एलोवेरा जेल लगाकर करिएगा, अपने फेस पे लगा हुआ हो और इस तरह से करिएगा तो बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। उसका भी आपको तीस का तीन सेकंड करना है, तीस सेट करना है, सॉरी तीन सेकंड नहीं।
उसके बाद से फिर जितना भी मैं वर्कआउट बता रही हूँ सारे का आपको तीस तीस रेपिटेशन तीस सेकेंड करना है, सॉरी तीन सेट करना है। तीन सेकेंड क्यों निकल रहा है यार फिर मुँह से, सॉरी उसके लिए। फिर इस तरह से फेस पे थोड़ा सा अगर स्लिपरी कोई चीज़ होगा ना तो और भी अच्छा होगा। जैसे लग रहा है देखिए अभी मेरा फेस स्लिम हो गया <laughs> थोड़ा दबाव पड़ा है ना तो इसलिए थोड़ा सा लग रहा था कि पतला हो रहा है फेस <laughs> मतलब लग रहा था, हुआ नहीं, एक ही दिन में नहीं होगा। उसके बाद से इस तरह से अपने फेस को खोल करके और दस सेकेंड तक होल्ड रखना है, ठीक है। दस सेकेंड काउंट करिएगा, फिर बंद कर लीजिएगा। और इस तरह से दस दस का तीन सेट करना है।
तो ये रहा face exercise, पेन होने लगा पूरा और कुछ पंद्रह मिनट में मैंने ये पूरा सेट किया है कंप्लीट और एक राउंड किया पंद्रह, ठीक है, पंद्रह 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 तीस, पंद्रह या पैंतालीस, पैंतालीस मिनट का कुल आपका एक्सरसाइज होना चाहिए, ठीक है। और इसको रेगुलर करिएगा, चाहे तो एक एक दिन छोड़ करके करिएगा। हाँ बेटा। तो बारह बज रहा है और मैं खाना लेके आ गई हूँ। न्यूट्रीला की सब्जी बनाई थी आज मैंने। न्यूट्रीला की सब्जी बहुत फ़ायदेमंद होती है, लेकिन उसको हेल्दी तरीके से बनाए, बहुत ज़्यादा तेल बहुत ज़्यादा मसाला नहीं डाले। इसमें मेरे मसाले में क्या पीसा है पता है? हरी मिर्च, लहसुन, जीरा और जो धनिया होता है वो, और लहसुन वगैरह, हल्दी वगैरह ये डाल के सिर्फ बनाई हूँ। हाँ, अदरक डाला है मैंने, बहुत टेस्टी बनी है। आलू बॉयल करके बनाया था, थोड़ा ही आलू डाला है, मतलब दो आलू मीडियम इतना बड़ा बड़ा डाला था, और ज़्यादा मैंने न्यूट्रेला डाला हुआ है, तो मैंने सिर्फ न्यूट्रेला चुन करके लिया है। थोड़ी सी जूस ली है, दही ली है और ब्राउन राइस बनाया था मैंने, वो लिया है। आधी रोटी ली है, आधी रोटी मैं खा ली थी सुबह ही, सुबह मतलब जब इन लोग को खाना दी हूँ तभी <laughs> ब्रेकफास्ट के टाइम में लगभग, तो मतलब बहुत ज़्यादा मुझे भूख नहीं था, तो मैंने आधी रोटी में सब्जी लपेट करके रोल करके खा गई थी। <laughs> और तो ये हो गया, खाना खा लेते हैं।
उसके बाद से कुछ टाइम बाद, आ, कुछ टाइम क्या करीब दो घंटे हो रहे थे, तो मैंने ये पानी पिया। पानी पी करके फिर मैं सो गई थी। सो करके फिर मैं शाम को उठी थी और शाम को मैंने बनाया घर वालों के लिए बहुत ही स्पेशल डिश, जो कि अभी आप लोग को देखने को मिला गया। ये देखो, आ, मतलब काफ़ी टाइम से मेरी बेटी भी बोल रही थी, हस्बैंड भी बोल रहे थे कि वो बनाओ चाट, घर पे चाट बनाओ। घर का जो चाट होता है वो हेल्दी होता है ना, हम हेल्दी तरीके से बनाते हैं। तो यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट्स हमने तैयार कर रखे हैं। दही को मैं फेंट रही हूँ, चटनी भी तीखे वाली जो चटनी होती है वो भी मैंने तैयार कर लिया है, मीठी वाली जो चटनी होती होती और मीठी वाली चटनी आप चाहे अगर आपके पास इमली हो ना तो उससे बनाए तो ज़्यादा बेहतर होगा, मतलब और भी स्वाद अच्छा आता है। तो इमली तो नहीं था खैर, तो मैं तो ज़्यादातर मैं टोमेटो केचप से ही बनाती हूँ, तो उसकी चटनी मैंने ले ले ली थी। और ये आलू की टिक्की और इसमें थोड़ा सा वो अरारोट ऐड करके, मतलब मिक्स करके और फिर मैंने इसकी टिक्की बनाई थी।
उसके बाद से इसके ऊपर डाल देंगे ऐसे प्याज। और हाँ, ये हम लोगों के लिए नहीं है, ये सिर्फ मैं अपनी फैमिली के लिए बना रही हूँ, ठीक है। आप लोग देख सकते हो चार प्लेट, मतलब दो प्लेट मेरे सास ससुर जी के लिए, एक हस्बैंड के लिए और एक बेटी के लिए। बाबू तो सम्मिलित वाला है <laughs> सम्मिलित मतलब सभी में वो थोड़ा थोड़ा सा खाता है और हमें नहीं खाना, ठीक है। ये बहुत अनहेल्दी है क्योंकि आलू है, आलू तो बिल्कुल नहीं खाना है हमें, है ना। तो अगर आप लोग अपनी फैमिली के लिए बनाना चाहते हैं तो अपनी फैमिली के लिए इस तरह से बना के खिला देना। ओके, ये वाली तीखी वाली चटनी डाल देंगे और दही डाल दिया मैंने, मीठी वाली चटनी डाल दिया। और उसके बाद से आपके पास अगर सेव है, सेव भुजिया वाला जो आता है ना बेसन का, वो है तो वो डाल दीजिए। मेरे पास नहीं था, मेरे पास मीठी वाली नमकीन थी, खट्टी मीठी जो नमकीन होती है ना वो, तो वो मैंने डाल दिया था और बहुत टेस्टी हुआ था। सभी लोग खा करके एकदम मस्त हो गए थे। अब आप लोग सोचोगे इतना टेस्टी टेस्टी बना करके आप कैसे कंट्रोल करते हो, तो हाँ जी हो जाता है, मेरे से तो हो जाता है बड़े आराम से। मुझे ऐसा लगता है ना कि मतलब एक रामबाण जो होता है ना कि तीर खिंच गई है कि तुम्हें ये चीज़ नहीं खाना है, तो वैसा वाला मुझे फीलिंग आता है। <laughs> तो मैं बनाती तो हूँ बट खाती नहीं हूँ। आप लोग को भी यही करना है, कंट्रोल करना है।
तो हम आ गए हैं पार्क में, कर लेंगे वॉकिंग। मौसम आज अच्छा है, कल तो बारिश हो गई थी, <laughs> आते ही बारिश हो गई, इतना मूड ख़राब हो गया ना पूछो ही ना। आज मौसम सही है। पार्क में बड़े बड़े घास हो गए थे तो वो भी, उसकी भी कटिंग हो गई है, तो अभी काफ़ी क्लीन हो गया है पार्क। देखो कितना सुंदर लग रहा है, हरा भरा सा बिल्कुल।
हेलो, तो ये है रात का टाइम और इसमें से मैं मतलब कई चम्मच खा चुकी हूँ किचन में, क्योंकि किचन में मैं काम कर रही थी, उसी टाइम मम्मी से बात कर रही थी, तो करते करते मैं कई बार मतलब खा ली हूँ इसको। और क्या है ये दूध और मूसली, ये रात का मेरा डिनर है, ठीक है। और मूसली जो है कोई भी खा सकता है, ये बहुत ही हेल्दी होता है, ठीक है। तो मेरा बाबू भी मतलब जब मैं खाती हूँ तो ये खाता है, इसको अच्छा लगता है <laughs> तो मैं इसको भी खिला देती हूँ। तो आज के डिनर में ये था, ठीक है। उसके बाद से अपनी डायरी मेंटेन करा मैंने और पढ़ा बुक। बुक में मैंने आज ये पढ़ा, आत्मविश्वास के अभाव में यदि किसी व्यक्ति के पास बंदूक भी है तब भी वह लाठी वाले साहसी व्यक्ति का मुकाबला नहीं कर सकता। बाकी आप लाइंस पढ़ लो, बहुत ही अच्छी लाइंस है। और मैं वीडियो को यहीं पे एंड कर देती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर न्यू होंगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कर दिया करिए आप लोग, ठीक है। और चलिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आज के लिए बस इतना ही। Bye bye, take care, good night, love you guys.